आप सुधरने को तैयार हो जाएँ, आप में तुरंत उम्मीद जग जाएगी कि दुनिया भी सुधरेगी। कोई आपको मिले और कहे इस दुनिया में कुछ नहीं हो सकता, तो साफ समझ लेना कि वो ये कह रहा है कि मेरा कुछ नहीं हो सकता। कोई मिले और कहे कि मेरी बीवी सुधरने से रही, तो साफ समझ लेना कि वो कह रहा है मैं सुधरने से रहा। जो सुधरने लगेगा उसको तत्काल दिख जाएगा कि सब सुधर सकते हैं, सबको सुधरना चाहिए, सब सुधरने को आतुर हैं। निर्मलता का, निर्दोषता का स्वाद ऐसा होता है कि फिर वो स्वाद तुम सब में बांटना चाहते हो। तुमसे ये बर्दाश्त ही नहीं होगा कि तुम तो निर्मल हो गए और बाकी सब मलिन रहे। तो तत्काल तुम में उम्मीद जग जाएगी। उम्मीद से आगे श्रद्धा। ऐसे करो अपनी दुविधा का निराकरण। दो रास्ते हो सामने, दोनों से पूछ लिया करो, कहां से आए भैया, कहां को जाते हो? और अपने आप से पूछ लिया करो कि भैया तुम में क्यों इतनी चाहत उमड़ रही है इनमें से ये रास्ता चुनने की कि वो रास्ता चुनने की? क्या है तुम्हारे भीतर जो इस रास्ते पे चलना चाहता है कि उस रास्ते पे चलना चाहता है? ये सवाल पूछते वक्त ये सोचकर मत डर जाना कि जब ज़िंदगी में किसी रास्ते पर चलना ही है तो क्यों ना इन दोनों में से किसी एक को चुन लूं, क्योंकि बिना चले तो कोई रह नहीं सकता। श्री कृष्ण भी कह गए हैं कि प्रकृति के अधीन होकर कर्म तो सभी करते हैं, तो मुझे भी कोई राह तो चुननी ही पड़ेगी। अब ये दो राह सामने आई हैं, तो या तो कल्लों को चुन लेता हूं, नहीं तो गुलाबों को। ये गजब मत कर देना। राहें ऐसी ऐसी हैं जिनका आपको कुछ पता नहीं चल सकता जब तक आप गलत राह चल रहे हैं। तुम गलत राहों को ठुकरा कर तो देखो, सही राह खुलती है कि नहीं खुलती। और यह घटिया और झूठा तर्क बिल्कुल मत दे दो कि मुझे सही राह मिली नहीं, मैं इसलिए गलत राह चल पड़ा। बात यह नहीं है। सही राह हमेशा खुली होती है और उपलब्ध होती है। वो तुम्हें इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि तुम्हारे मन में झूठी राह चलने का आकर्षण बहुत है। झूठी राह तुम छोड़ ही नहीं पा रहे और झूठी राह पर चलने को वैध ठहराने के लिए, जस्टिफाई करने के लिए तुम कह देते हो मैं करूं क्या, मेरे पास कोई विकल्प ही नहीं था, मुझे कोई मिला ही नहीं मुझे सच्ची राह दिखाने वाला, तो इसीलिए मुझे जो भी मिली राह मैं उसी पे चल दिया, झूठी झाटी। ये झूठा बेईमान तर्क है, मत दो। तुम्हें रुकना होगा पहले और रुक करके देखो कि सही राह खुलती है या नहीं।
जब तक तुम्हारे दोनों हाथ भरे हुए हैं इस विकल्प से और इस विकल्प से और पचास और चीजों से, निर्विकल्प सत्य तुमको मिल कहाँ से जाएगा भाई? जब जिंदगी ही पूरी झूठे विकल्पों से भरी हुई है तो तुम्हें जो कुछ भी मिलेगा इन्हीं विकल्पों के अंदर का ही मिलेगा ना। तुम्हारी जिंदगी में पचास चीजें हैं और इन्हीं पचास चीजों में तुम कभी ये कभी वो कभी ये कभी वो चुनते रहते हो। जाहिर है तुम्हारे सब चुनाव इन्हीं पचास के भीतर भीतर के ही होंगे। और फिर कहो यही पचास तो हैं, बाहर का कुछ मिला नहीं, नहीं तो चुन लेते, इक्यावनवे की तो हम तलाश में थे। पचास में व्यस्त हो, इक्यावनवे का नाम भी क्यों ले रहे हो, बेईमानी हो गई। और फिर ऐसा भी नहीं कि इन पचास में तुम्हें बड़ी तृप्ति संतुष्टि है, हो तो पचास में ही मगन रहो। फिर किसी सच्चाई की, किसी विज्ञान की, किसी अध्यात्म की कोई ज़रूरत नहीं है। पर आनंद तो छोड़ दो, खुश भी नहीं हो तुम, दिन रात कहते रहते हो हैप्पी हैप्पी चाहिए, happy happy, I want happiness, you want happiness, will you keep me happy. Joy तो छोड़ दो, हैप्पीनेस भी नहीं है तुम्हारे पास कि है, दिल से बताना। मर रही है पूरी दुनिया किसके लिए? हैप्पीनेस मिल जाए बस। ऐसा पगलाए हो हैप्पीनेस के लिए कि दारू पीने के समय को बोलते हो हैप्पी आवर्स, पिक्चर बनाते हो हैप्पी भाग गई या भाग जाएगी। अरे तुम उसका नाम हैप्पी रख दोगे तो तुम्हें हैप्पीनेस थोड़ी ही दे देगी, उसके पास खुद ही नहीं है, वो भगी जा रही है ना जाने कहाँ। और ये सब क्यों हुआ है? क्योंकि यही जो तुम्हारे पास कुल गिने चुने पचास विकल्प हैं, इन्हीं में कभी ये टटोलते हो कभी वो पकड़ते हो। मैं कह रहा हूं इनमें अगर मिल गई है तुम्हें जॉय नहीं हैप्पीनेस भी, तो खुशी खुशी इन्हीं को पकड़े रहो भाई। मिला है? जानते हो ये जो पचास हैं, इनमें से उनचास तो चीजें हैं या व्यक्ति हैं, इनमें से पचासवीं कौन सी है? ये जो पचास तुम्हारे पास विकल्प हैं, इनमें से एक को छोड़कर तो सब वस्तु हैं, व्यक्ति हैं, लक्ष्य हैं। पचासवीं राह कौन सी है? उस पचासवीं चीज का नाम है उम्मीद। जब उनचास से तुम्हारा दिल टूट जाता है, जब उनचास से लात पड़ती है, तो पचासवीं पकड़ लेते हो। क्या नाम है उसका? उम्मीद। सारे विकल्प आजमाओ और जब सब विकल्पों में कूटे जाओ, पीटे जाओ, तृप्ति न पाओ, तो पचासवां विकल्प पकड़ लो और पचासवें विकल्प का नाम है आशा। आशा के साथ रहो और आशा तुमको ताकत दे देगी कि अब फिर से शुरू कर दो। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, मर मर के फिर कहां पे आओगे? पचास पे, और पचास का नाम है आशा। अब फिर से आशा बंध गई, अब फिर तुम वापस शुरू हो जाओगे। लगे रहो। प्रयास न करने से भी कहीं ज्यादा घातक होता है गलत जगह पर बार-बार प्रयास करना। ये बात समझिए ध्यान से। ये जो आज के युग का मोटिवेशन है ना, जिसने हमें नेवर गिव अप के जोश से भर दिया है, ये बहुत जहरीला है। एक गलती ये होती है कि कोशिश नहीं करी, और दूसरी गलती ये होती है कि गलत जगह पर बार-बार पिटने के बाद भी कोशिश करते रहे और जिंदगी खराब कर ली। विवेक कोई चीज होती है या नहीं? जिन राहों पर चल रहे हो उनको गौर से देखोगे या नहीं? तुम्हें जो अपने लिए विकल्प प्रतीत हो रहे हैं उनकी कुछ जांच पड़ताल करोगे या नहीं? या बार-बार बस आजमाइश करते रहोगे कि कोशिश जारी है? पत्थर पे फूल उगाने की कोशिश चल रही है, पानी को मथ मथ के उसमें से घी निकाला जा रहा है और कहा जा रहा है नेवर गिव अप। और पानी को मथ मथ के उसमें से घी निकालने की भी उम्मीद किसकी है?
ढाई सौ किलो के उस आदमी की, जिसका कोलेस्टेरॉल भी साढ़े चार सौ बैठा हुआ है। पहली बात तो पानी से घी निकलेगा नहीं, दूसरी बात तुझे उस घी की ज़रूरत भी है क्या? कोई चमत्कार ही हो जाए, पानी से घी निकल भी आए तो तेरी सफलता नहीं, तेरी मौत होगी। पर लगे हुए हैं।